बच्चों, आज हम लोग Class 5 RAINBOW का Lesson 16 पढ़ेंगे, जिसका नाम है The Balloon Man। यह एक पोएम है और ये बहुत ही अच्छी पोएम है, जिसमें एक बलून यानी कि गुब्बारा बेचने वाला आदमी है और ये एक छोटा सा बच्चा है जो कि गुब्बारों को देखकर पोएम के माध्यम से कुछ कहना चाहता है। तो सबसे पहले इस पोएम को पढ़ने का तरीका सीखेंगे और उसके बाद हम लोग इसका हिंदी ट्रांसलेशन सीखेंगे। He always comes on market days and holds balloon, a lovely bunch, and in the market squares he stays and never seems to think of lunch. They are red and purple, blue and green, and when it is a sunny day, the carts and people get between. You see them shining far away. And some are big and some are small, and tied together with a string. And if there is a wind at all, they tug and tug like anything. Someday perhaps he will let them go, and we shall see them sailing high, and stand and watch them from below. They would look pretty in the sky. तो इस पोएम को लिखा है बच्चों रोज फाइलमैन ने। तो इसका अब हम लोग हिंदी ट्रांसलेशन यानी कि हिंदी अनुवाद यानी कि हिंदी में इसका अर्थ सीखते हैं। He always comes on market days. Market days का मतलब बाजार के दिन, जिस दिन लगते हैं बाजार लगती है तो उसको मार्केट डेज कहते हैं। तो वह हमेशा बाजार के दिनों पर आता है। And holds balloons a lovely bunch. And holds balloon, और होल्ड मतलब पकड़ना, और बलून्स को, गुब्बारों को पकड़ा रहता है। अ लवली बंच, एक प्यारा सा गुच्छा, बंच का मतलब गुच्छा। And in the market square he stays. And in market square यानी कि जो बाजार का चौराहा है, ही स्टेज, यह वहां पर ठहरता है। And never seems to think of lunch, और लंच का मतलब होता है दोपहर का भोजन, जो कि कभी खाने के बारे में नहीं सोचता है, यानी कि वह बाजार के दिनों में आता है और गुब्बारों का गुच्छा लिए रहता है, बहुत ही सुंदर गुब्बारों का, और मार्केट के चौराहे पर वह खड़े हो जाता है और कभी भी खाने के बारे में चिंता नहीं करता है। They are red and purple, blue and green. They are red, वे कैसे हैं गुब्बारे? रेड हैं यानी कि लाल हैं, पर्पल यानी कि बैंगनी है, ब्लू यानी कि नीले हैं, और ग्रीन यानी कि हरे हैं। And when it is a sunny day, sunny day का मतलब होता है चमकीला दिन, यानी कि जिस दिन सूर्य की रोशनी निकली रहती है। तो जब सूर्य की रोशनी का दिन यानी कि जिस दिन सूर्य की रोशनी रहती है, चमकीला दिन होता है। The carts and people get between, the carts यानी कि गाड़ियां, एंड पीपल यानी कि लोग, गेट बिटवीन यानी कि बीच में से जब जाते हैं गाड़ियां और लोग भी उसके बीच में से भी जाते हैं।
You see them shining far away, you see them यानी कि आप देख सकते हैं, शाइनिंग फार अवे यानी कि वह दूर से ही आप उनको चमकते हुए देख सकते हैं। यानी कि जो बच्चा है वह उस गुब्बारे वाले से दूर खड़ा है और वह देखता है कि भीड़ भाड़ उसके और बच्चे और गुब्बारे वाले के बीच से निकल रही है, गाड़ियां निकल रही हैं, और जब सूर्य की रोशनी उन गुब्बारों पर पड़ती है तो वह दूर तक चमकते हैं। तो वह देखकर बच्चा कह रहा कि आप उनको ऐसे दिन में दूर से भी देख सकते हैं। And some are big and some are small. Some are big यानी कि कुछ बिग हैं, बड़े हैं, एंड सम आर स्मॉल और उसमें कुछ गुब्बारे छोटे हैं। And tied together with a string. String का मतलब होता है बच्चों धागा। वो टाइड यानी कि बंधे हैं, टुगेदर यानी एक साथ, वे एक साथ एक धागे से बंधे हुए हैं। And if there is a wind at all, and if there is a wind, wind का मतलब होता है हवा, और जब अगर हवा बहती है, they tug and tug like anything, वे एक दूसरे में लड़ते रहते हैं। One day perhaps he will let them go. Perhaps का मतलब शायद, वन डे शायद किसी दिन वह उन सारे गुब्बारों को छोड़ दे। ये बच्चा कल्पना करता है कि काश शायद वह सारे गुब्बारों को एक दिन छोड़ दे, लेट देम गो यानी कि छोड़ दे। And we shall see them sailing high. Sailing का मतलब बहना या तैरना, और हम उनको ऊपर उड़ते हुए बहते हुए देखेंगे। And stand and watch them from below, और यहाँ पर खड़े होकर, स्टैंड का मतलब खड़े होकर, एंड वॉच देम उनको देखेंगे, फ्रॉम द बिलो उनको हम लोग नीचे से देखेंगे। They would look pretty in the sky. Pretty का मतलब सुंदर, और इन द स्काई यानी कि आसमान में, वे आसमान में बहुत ही खूबसूरत लगेंगे। तो बच्चों ये पोएम आपको कैसी लगी? मुझको तो बहुत अच्छी लगी कि एक बच्चा कैसी कल्पना कर रहा है एक गुब्बारे को देखकर, एक गुब्बारे वाले को देखकर। वह गुब्बारे वाले के बारे में भी सोचता है और गुब्बारे के बारे में भी सोचता है। तो ये पोएम आपको जरा सी भी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, और चैप्टर के लास्ट में कुछ कठिन शब्दों के अर्थ दिए हुए हैं तो आप इनको अपनी कॉपी में लिखकर याद करने की कोशिश करेंगे। अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आई या कोई चीज़ समस्या है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। आगे आने वाले चैप्टर के भी वीडियोज इस चैनल पर आते रहेंगे, तो चैनल को अभी Subscribe करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें, अपना ख्याल रखें। Bye bye, thank you.